नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं और अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे हैं। आगे बढ़ने पर दोस्तों, क्या आपने मेरा चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है? क्या कहा नहीं किया है? इसी को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, पैसा इस चीज़ का बिल्कुल नहीं लगता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करूंगा, बट जस्ट एक बात क्लैरिफाई कर दूं कि मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट या गवर्नमेंट बॉडी नहीं हूँ। तो अगर आप इस वीडियो से कुछ भी ले रहे हैं तो अपने रिस्क पर ले रहे हैं। दोस्तों, इस समय कनाडा में एक टॉपिक काफ़ी ज़्यादा डिस्कस हो रहा है, क्योंकि आप देख रहे हो कि एक्सप्रेस एंट्री में जो जनरल कैटेगरी है उसमें कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी हाई जा रहे हैं। तो बहुत लोग ये बोल रहे हैं कि इससे तो भाई ब्रेन ड्रेन हो जाएगा, क्योंकि बहुत क्वालिफाइड पीपल अल्टीमेटली कनाडा उनको छोड़ना पड़ेगा जब वो अपना स्टेटस मेंटेन नहीं कर पाएंगे। तो मेरे विचार से, मेरे ओपिनियन से ऐसा नहीं होने वाला। कारण ये है कि ये एक्सप्रेस एंट्री में सिर्फ जनरल ड्रॉज नहीं होते, कैटेगरी बेस्ड ड्रॉज भी होते हैं, जिनमें उन ऑक्यूपेशंस को गवर्नमेंट ने इंक्लूड किया है जिनमें रिक्वायरमेंट्स काफ़ी ज़्यादा है या शॉर्टेजेस काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं गवर्नमेंट का ये स्टेप को काफ़ी सपोर्ट करता हूँ कि वैसे कोर्सेस, वैसे ऑक्यूपेशंस जिनमें रियली इस देश को स्किल्स की ज़रूरत है, उनको प्रायोरिटी देना एक काफ़ी पॉजिटिव स्टेप है, ताकि वैसे लोग जो कि लो स्कोर की वजह से या बाकी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स होने की वजह से पिक नहीं हो पा रहे थे, ऑल्दो उनकी स्किल्स की ज़रूरत है, उनको मौका मिलेगा। और मैं बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं होऊंगा कि डाउन द लाइन इन कैटेगरी बेस्ड ड्रॉज में नए ऑक्यूपेशंस ऐड किए जाएं, एग्जिस्टिंग ऑक्यूपेशंस को रिमूव किया जाए, या ये भी हो सकता है कि एग्जिस्टिंग जो ऑक्यूपेशंस है उनके लिए कुछ स्पेसिफिक क्राइटेरिया सेट कर दी जाए। जैसे मान लीजिए एक पर्टिकुलर ऑक्यूपेशन है, उसमें हम ये सेट कर दें कि इतना एक्सपीरियंस के साथ होना चाहिए, जो भी वो गवर्नमेंट डिसाइड करती है। इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिल सकती हैं, जो कि बिल्कुल मेरे हिसाब से ठीक है, क्योंकि आप वैसे ही करोगे ना जैसा आपको मतलब ज़रूरत है। तो क्योंकि ये अपनी ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए किया जा रहा है, तो मेरे हिसाब से ये बिल्कुल जस्टिफाइड एक्शन है और मैं टोटली हंड्रेड परसेंट इस चीज़ का सपोर्ट करता हूँ। और मेरे हिसाब से इससे कोई ब्रेन ड्रेन नहीं होने वाला, जबकि इससे आप वैसे स्किल्स को रिटेन कर पाएंगे जिनके इस देश को ज़रूरत है। मेरे हिसाब से काफ़ी पॉजिटिव स्टेप है। और आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो देखने धन्यवाद दोस्तों। चैनल को प्लीज़ और प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही आगे जाना है। Thank you.